हेलो फ्रेंट्स मैं अनाया स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल आशन हेल्थ ग्यान में जिसमें आज हम आपको मौर्निंग वाप के फाइबे के बारे में बताने वाले हैं आप स्वस्त रहे मस्त रहे इसके लिए वीडियो अंत तक जरूर देखे हमारे सास्त्रों में कहा गया है कि सवेरे ब्रह्म मूरत में उठे सवेरे उठना और घूमना हमारे शरीर के लिए संजिवनी के समान लाप्रद है सवेरे घूमने से हमारा शरीर और मन दोनों ही स्वस्त रहता है सवेरे घूमने के एक नहीं अनेकों फाइदे हैं मॉर्निंग उक करने से हमारे शरीर के करने से स्वस्त वायू और शरीजन य॥ वायू जिससे हमें पुरे दिन ताजगी और इस्फूर्टी बनी रहती है। हम आलश और अनिन्द्रा से दूर रहते हैं। सभेरी जल्दी उठने से लगा कर जल्दी खाना खाने यह Wystar सुने तक के नियम कैदी हम पालन करते हैं तो हमारा शरीर रोगमुक्त रहता है कि स्वस्त रहने के लिए हमें ब्रह्म मुरत में उठना चाहिए ब्रह्म मुरत में उठने शरीर में अध्यात्मिक शक्ति का भी संचार होता है आज की वेस्त भागदोर की दिंचरिया में सभी लोगों की लाइफ स्टाइल बहुत खराब हो गई है ऐसे समय में थोड़ा सा अपने लिए टाइम निकालना सभी के लिए बहुत जरूरी है स्वस्त रहने का एक ही मूल मंत्र है मौर्निंग वाक मौर्निंग वाक के एक नहीं हजारों फाइदे हैं हमें हमारा शरीर बिमारियों से रहित रखना है तो प्रती दिन मौर्निंग वाक करना बहुत जरूरी है मौर्निंग वॉक से होने वाले अनेको फायदे इस प्रका है जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आज के समय में 80% लोग मोटापे से ग्रसी थे मोटापे से निजात पाने का सबसे कारगार उपाए नेमिट तहलना ही है मौर्निंग वॉक करने से शरीर में जमी अत्रिक्त वसा और चर्वी कम होती है और शरीर में हलका पनाता है मौर्निंग वॉक और सबेरे की गुनगुनी धूप से हमारे शरीर में विटामिन D की पूर्ती होती है और विटामिन D से होने वाले विविन में रोगों जैसे ब्लड प्रेशर पढ़ना, चेहरे और हातों पर जुरिया पढ़ना, मास पेसियों में ठकान मैसुस करना जैसे रोगों से भी छुटकारा मिल जाता है आज की मिलावटी खान-पान और काम की वज़ा से एक ही हिस्तान पर घंटों बैटे रहने से कैंसर जीसी घातक बीमारियों की चपेट में हम आ रहे हैं इसी घातक बीमारियों से बशने का एक मातर उपाय मॉर्निंग वॉक ही है इसलिए प्रति दिन सबेरे निहमी टहले मॉर्निंग वॉक से हमारी रोध प्रती रोधक्षंता बढ़ती है फेपड़े स्वस्त और मजबूत रहते हैं ठकान और आलस से हम दूर रहते हैं और पूरे दिन हम दोगुनी उर्जा और साहत्स के साथ में अपना काम कर पाते हैं सबेरी की ठंडी ठंडी हवाय और भक्ति युक्त संगीत हम में पॉजिटिव इनेर्जी का विकास करते हैं हम हर कारे को पॉजिटिव तरीके से करते हैं हम में सकारातमक्ता विक्सित होती है डाइबिटिस पैसेंट को तो डॉक्टर कहता ही है कि आप जितना पैदल अब जितने जल्दी आपके डाइबिटिस ठीक होगी आप स्वस्त और मस्त रहेंगे मॉर्निंग वाक करने से तनाव और डिप्रेशन से रहत मिलती है त्वजा में निखार आता है हम अपने काम को बहुत अच्छे तरीके से कर पाते हैं मॉर्निंग वाक करने से हमारा शरी इसलिए आज से ही आप अपनी विस्तम दिन चरिया मैंसे एक घंटा प्रती दिन अपने लिए जरूर निकाले और मॉर्निंग वाक पर जाएं दोस्तों यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो अधिक से अधिक इस वीडियो को अपने दोस्तों रिष्टेदारों म भूले दोस्तों ऐसी स्वास्त संबंदी विभी ने जानकारिया पानी के लिए हमसे जुड़े रहे धन्यवाद करें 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 करें